नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के YouTube चैनल पर। तो आज foreign study का जो फैक्ट है वो शेयर करूंगा इस वीडियो के थ्रू। तो फॉरेन में हमारे बहुत सारे बच्चे इंडिया से पढ़ने के लिए धड़ाधड़ जा रहे हैं। खरबूजे को देख खरबूजा रंग पकड़ता है, एक भेड़ चाल जैसा भी सिस्टम है। कॉन्शियस तो अलाउ नहीं करता कि मैं बच्चों को foreign countries में भेजूं। फैक्ट बताता हूं मैं हर एक वीडियो के अंदर कि उनके क्या रीज़न है, क्यों कॉन्शियस अलाउ नहीं करता, सारा कुछ आज इस वीडियो के थ्रू मैं बताऊंगा। सबसे पहले तो मैं पेरेंट्स को और बच्चों को ये बता दूं, उनका मतलब हर एक बच्चे का पेरेंट्स का मतलब ये है कंसेप्ट जहाँ उनके माइंड में कि फ़ॉरेन में सेटल होना या वहाँ पर बहुत ज़्यादा अर्निंग है, हम अपने बच्चों को वहाँ पर भेज दें। हर एक पेरेंट्स का और हर बच्चे का भी यही ड्रीम है। वो कनाडा गया तो मेरा बच्चा पीछे कैसे रह गया, मैं भी उसको वहीं पर भेजूं। आगे क्या था इंडिया में, आगे बच्चे पढ़ते थे यहाँ पर, पेरेंट्स बच्चों को गाइड करते थे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सिविल सर्विस एग्ज़ाम थे, फोर्सेस के एग्ज़ाम होते रहते थे, जहाँ स्टेट गवर्नमेंट की काफ़ी जॉब्स रहती थी गवर्नमेंट सेक्टर्स में। तो बच्चों की पहली डेस्टिनेशन वो गवर्नमेंट सेक्टर्स रहता था कि हम उन गवर्नमेंट सेक्टर्स में जाएं। ड्यू टू अभी जो काफ़ी रिडक्शंस हो गई हैं, जॉब्स अवेलेबिलिटी नहीं है गवर्नमेंट सेक्टर में, तो अभी हर एक बच्चा, हर एक पेरेंट यही चाहता है कि हमारा बच्चा foreign कंट्री में चला जाए। अकॉर्डिंग टू my experience, इस प्रोफेशन में हूँ, बारह तेरह साल से काम कर रहा हूँ। फॉरेन जाना तो बहुत ही ईजी है, सुन लीजिए, फॉरेन में जाना है it is so easy, then settlement, वहाँ पर जाके जो सेटल होना है। अभी एक एग्जांपल मैं देता हूँ ऐसी, साथ में कॉफ़ी भी पिएंगे, कॉफ़ी भी साथ में आ गई है, क्योंकि हम हर एक चीज़ नेचुरल दिखाते हैं। मैं एक एग्जांपल देता हूँ, आप अपना बच्चा Punjab का है या Jalandhar का है, लुधियाने का है या दिल्ली का है, उसको आप पढ़ने के लिए या उसकी कोई ट्रांसफ़र मुंबई में हो जाती है, जब जॉब करने के लिए मुंबई में चला जाता है, तो उसको वहाँ पर जाने के बाद कितनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है। चलो बच्चा ही जाता है, कहता है मैंने जाके अभी, या मैं बिजनेसमैन हूँ, अपना बिजनेस मेरा यहाँ पे क्लोज हो गया, मैंने नई जगह पर जाके अपना बिजनेस स्टार्ट करना है, कितनी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। ये प्रैक्टिकल चीज़ें हैं, समझने की कोशिश करें आप लोग, उसके बाद आप अपना डिसीजन लें क्या करना है। बट आपने जाना है, हमारी एक ऐसी कंपनी है जो फैक्ट बताकर भेजेगी किसी भी कंट्री में। लोग मुझे आकर ये कहते सर आप तो हमें डराई देते हो जब ऐसी सिचुएशंस बताते हो। मैं बंदा यहाँ पर लाख रुपए की सैलरी ले रहा है, डेढ़ लाख की सैलरी ले रहा है, फ़ोन पे पूछता मैं क्या पैकेज क्या, कहता बीस लाख का है, मैं बाहर जाना। मैं क्या बाहर क्या करने जाना, बीस लाख रुपया, पंद्रह लाख रुपया, दस लाख रुपया, आठ दस लाख रुपया इंडिया में कमा रहा है साल का, तो बाहर जाकर करना क्या है वो नहीं मालूम। कहते नहीं वहाँ जाकर देखेंगे।
चलो मैं कहा लेट्स जाना है तो फैक्ट बताकर, फ़ीस बताकर भेजूंगा, कोई लारेबाजी, कोई चीट करके ऐसा कोई भी हमारा बैड इंटेंशन नहीं रहेगा। पहले तो उसको यही समझाने की कोशिश करता हूँ, ना जा यार, यहीं रह जा। तो चला गया वहाँ पे। वहाँ जाने के बाद ना उसको वहाँ की लोकेशंस के बारे में मालूम है, ना उसको अपनी अकोमोडेशन के बारे में मालूम है, ना उसको ये पता है कि मैंने बस कहाँ से पकड़नी है। जब कहीं दिल्ली, बॉम्बे या कहीं पर भी बच्चा गया है, इसी तरीके से जब आप अपने बच्चे को फ़ॉरेन में भेजते हैं तो उसको जाने के बाद बहुत सारी प्रॉब्लम उसको फेस करना पड़ता है। वो किस टाइप की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं? वो इस टाइप की है। सबसे पहले आपने अपने दिल के टुकड़े को फ़ॉरेन में भेज दिया है। छोटा सा बच्चा है आपका, बच्चे हमारे भी हैं, मेरे भी हैं, मेरा भी दिल करता है मेरे बच्चे यहीं रहें। फिर वो आगे पेरेंट्स क्या कहते हैं, कोई गल नहीं यार, Punjab में तो जॉब है नहीं, बच्चों ने दिल्ली में भी, गुड़गांव में भी जॉब करनी है, जब जॉब मिलेगी जब बॉम्बे में भी करनी है, अगर दिल्ली गुड़गांव बॉम्बे में जॉब करनी है, इससे बजाय ये है कि हम फ़ॉरेन में भेज देते हैं। वो आगे ये एक्सक्यूज़ करते हैं पेरेंट्स भी जब हमारे पास आते हैं। मैं कहा चलो ठीक है, क्योंकि बच्चे हैं सबके, मेरे भी बच्चे हैं, आपके भी बच्चे हैं। अठारह साल की उम्र है, अभी प्लस टू की हुई है बच्चे ने, छोटा सा है, हमें हमारे भी बच्चे हैं, दसवीं ग्यारहवीं पढ़ता, वो भी अभी जब बड़ा हो जाएगा चला जाएगा कि नहीं मैंने दिल्ली में पढ़ना है या मैं कहीं पर भी पढ़ना है। तो मदर को ज़्यादा इसका रहता है, मदर को ज़्यादा बच्चों के साथ अट्रैक्शन रहता है, फादर को भी रहता है। तो वो क्या कहता है कि चलो यार फ़ौरन चले जाना। जाने के बाद आजकल आगे तो बच्चे चार चार पाँच पाँच होते थे, आज की डेट में हर एक पेरेंट का एक ही बच्चा है या दो बच्चे हैं। तो फिर क्या होता है, कहता है हमने फ़ौरन जाना है। हम कहते चलो अठारह साल का है, वो अठारह साल के बच्चे को हम फ़ौरन में भेज देते हैं। और हमारी पेरेंट्स की एक्सपेक्टेशन क्या रहती है कि अभी बच्चा फीस भी खुद अपनी निकालेगा और हमें भी पैसे भेजेगा। फ़ौरन में भेज दिया अपने दिल के टुकड़े को, तो साथ में आपने एक ये भी मोटिवेशन ले लिया कि फ़ौरन जाएगा। अभी ये बताइए, आपका अठारह साल का बच्चा है इंडिया के अंदर, अगर यहाँ पर भी पढ़ता है, क्या आपका वो बच्चा यहाँ पर कोई पार्ट टाइम वर्क करता है इंडिया के अंदर? फैक्ट बताइए मुझे, कोई करता है यहाँ पे? पर वहाँ पर हम कहते हैं कि मेरा बच्चा पढ़ भी रहा है, साथ में पार्ट टाइम भी काम करेगा, और उसको मालूम है कि कितनी स्ट्रगल है। एक तो अठारह साल के बच्चे को या उन्नीस साल के बच्चे को या बीस साल के बच्चे को कोई स्किल तो काम आता नहीं है, फिर वो अनस्किल्ड काम करता है। क्या काम करता है? वहाँ पर रेस्टोरेंटों में वेटर्स की जॉब्स हो सकती है। मैं फैक्ट बता रहा हूँ, सुनने की कोशिश करें। सिक्योरिटी गार्ड हैं, बाहर foreign कंट्री में है, कनाडा हुआ, यूरोपियन कंट्रीज हुई, सिक्योरिटी गार्ड का काम है आठ आठ बारह बारह घंटे बाहर ठंड में खड़े होकर जॉब करनी है।
और कुछ लोग पे सड़कों पे बर्फ़ है उनको उठाते हैं, लेबर की कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, क्योंकि काम आता नहीं है, काम नहीं आता है तो उसने वही ये अनस्किल्ड करनी है। और उसका कंसेप्ट पीछे से प्रेशर ये है कि मैं लोन लेकर आया हुआ हूँ, अभी मैंने लोन भी उतारना है, अगले साल की फ़ीस भी उतारनी है। और फिर वो इतना अपने आप को बिजी कर लेता है खाने पीने को। मैंने एक परमानेंट लोगो लगाया हुआ है अपने यहाँ पे, इसका कोई मीनिंग है, करो योग और रहो निरोग। ये क्यों लगाया हुआ है ये वही समझ सकता है जो इसके बारे की इम्पोर्टेंस जानता है। ये सिर्फ मैंने फॉरेन वाले बच्चे जो foreign countries में जाते हैं स्पेशली उनके लिए ये लगाया हुआ है, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्ट्रेस जो बच्चे foreign कंट्री में आज की डेट में हर स्टडीज़ के लिए जा रहे हैं उनके लिए ये इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. कारण क्या है, पेरेंट्स साथ में नहीं है, खाने का हमें मालूम नहीं है, हम अठारह अठारह घंटे की शिफ्टें कर रहे हैं और स्ट्रेस इतनी है पूछो ही मत। तो उनके लिए ये मैंने स्पेशली लोगो लगाया हुआ है कि जब तक आप इसको भी अपनी लाइफ में यूज़ नहीं करेंगे तब तक आगे तरक्की नहीं कर पाएंगे और स्ट्रेस से ही बीमार हो जाएंगे और समझ नहीं लग पाएगा आगे करना क्या है। और फिर चले जाते हैं जहाँ जाने के बाद फिर पढ़ते हैं वहाँ पे क्या है, डिप्लोमा ही करते हैं पेरेंट्स मैक्सिमम बच्चों को। कोई ये नहीं है कि कोई बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री करवाने के लिए कनाडा में भेज रहा है, और अनस्किल्ड काम है। डिप्लोमे के बाद फिर क्या होता है, चलो जी भाई पीआर ले लेते हैं। पीआर लेने के बाद उतने सर्कल में ही घूमते रहते हैं, इंडिया आते हैं आगे चले जाते हैं, ऐसा ऐसी मतलब सिचुएशंस हैं। और फिर पेरेंट्स को भी कहते हैं चलो आ जाओ यार आप भी। बच्चे कोई पेरेंट्स बेचारे इंटरेस्टेड होते जाने को, कोई नहीं भी होते हैं, तो वो कहते हैं हम तो अभी यहीं सेटल हैं, तो आप देखिए आगे क्या करना है। अभी आपने अगर foreign कंट्री में अपने बच्चों को भेजना है, मैं कुछ टिप्स भी दूंगा। पहले तो मैं ये कहूँगा कि भेजने की ज़रूरत नहीं है, इतना बड़ा इंडिया है, इमर्जिंग इकॉनमी है, इंडिया को सब लोग अभी समझते हैं, यहाँ पे कितने प्लेटफॉर्म है, बट करप्शन है, हर एक बंदा कहता है करप्शन है। यार आपके पेरेंट्स भी यहीं से ही सब कुछ करके गए हैं, आपको क्या लगता है आपके लिए कोई प्लेटफॉर्म नहीं है यहाँ पे? अगर आपके पेरेंट्स भी यहीं पे ही हैं तो बट अभी जाना है तो ठीक है जाइए, लेकिन सोच समझ के जाइए, भेड़ चाल वाला सिस्टम ना अपनाइए कि नहीं यार जिसका सर भी रहा है ना वो भी करा मैं चल जाऊँ, छोड़िए जी हम चले जाएं वहाँ पे। और वहाँ पर सबसे टफेस्ट है आज की डेट में सेटल होना, क्योंकि एक पीढ़ी को, एक अपने वंश को सेक्रीफाइस करना पड़ता है उन कंट्रीज़ में जाकर, फिर जाके जो नई पीढ़ी है वो जाकर सेटल होती है। क्योंकि एक पर्सन जो एक जो पीढ़ी जाती है ना वहाँ पे, वो सेक्रीफाइस इसी चक्कर में रह जाती है, अपने घर बनाने के चक्कर में। वो जब बनाती है उनके जो बच्चे हैं वो जाकर एंजॉय करते हैं। तो ये लेकर चलिए कि अगर आप कोई बिजनेस भी स्टार्ट करते हैं आज, अभी आपने अपने बच्चे के ऊपर इन्वेस्टमेंट कर दी, foreign कंट्री में भेज दिया है, तो आपकी पेरेंट्स की सबसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन यही रहती है कि बच्चा अभी जाते हैं हमें वहाँ से डॉलर भेजे धड़ाधड़। वो ये समझने की कोशिश करें कौन सा ऐसा बिजनेस है जिसमें फर्स्ट दिन से प्रॉफिट आता है, और बच्चों को ऊपर उनके स्ट्रेस, मतलब ये आप फ़ोन करते हैं, उधर बच्चा भी बेचारा टेंशन के अंदर है, यार मैंने बैंक से लोन लिया हुआ, मेरी इंस्टॉलमेंट जानी है, आड़ती से पैसे उठाए हुए हैं, आड़तियाँ मांग रहा है ब्याज, इस तरीके के स्ट्रेस है। क्योंकि हमारे पास ऐसे प्रैक्टिकल केस आते हैं, बच्चे आके रोते भी हैं, पेरेंट्स आके भी रोते हैं, यार अभी हम करें तो करें क्या। तो उनके लिए यही सुजेशन है, आपने अगर किसी भी कंट्री में बच्चे को भेजना है तो सोच समझ कर भेजना है। बच्चे के पास आपके पास स्किल ज़रूर होना चाहिए कोई, जब भी आप foreign कंट्री में बच्चे को भेजते हैं, क्योंकि स्किल वाले लोगों के लिए पैसा है वहाँ पर, स्किल जिसको हाथ से कोई काम आता है। और हमारे बच्चे जो अठारह साल उन्नीस साल, उसको बेचारे हाथ से, उसको तो खाना बनाना नहीं आता कि खाना कैसे बनाना है, वो कौन से फ्रोजन फूड खाते हैं फिर जो फ्रिज में बने होते हैं फलाने। हम मैं फिर क्या वीडियोस में भी बताता रहता हूँ, जब तक आप नेचर से नहीं जुड़ेंगे, ऑर्गेनिक चीज़ें नहीं खाएंगे, तब तक मतलब ऐसे ही रह जाएंगे। फिर क्या होगा जब फ्रोजन फूड खाते हैं, फिर डायबिटीज़, बीपीज़, ऐसी ऐसी भी बीमारियाँ, मोटापा, फलाना, फिर टेंशनें। तो वहाँ पर मैक्सिमम फ्रोजन फूड है। यहाँ पर हमारे हर टाइप का मक्की की रोटी आजकल सीज़न में चलती है, वो मिलेगी वहाँ पर ना, वो कभी नहीं मिलेगा। साग मिलेगा वहाँ पे, वो फिर तरसते हैं। फिर क्या करते हैं, मेरे पास ऐसी सिचुएशन है, वो चले जाते हैं। फिर रात को ना बारह बजे इंडिया का जब रात हमारे यहाँ पे रात होती है, तो वहाँ पर उनके दिन होता है, तो फ़ोन करते हैं, फिर दारू का पैक लगा रहा होता है, फ़ोन करते फिर रोते हैं, यार बड़ी याद आ रही है हमें, यार हमें दिल करता है छोड़ के आ जाएँ, यहाँ पे रिक्शा चला लें इंडिया में। ऐसी ऐसी बातें करते हैं कि नहीं यार फैमिली के साथ इकट्ठे तो हैं, यहाँ पर दोस्त तो हैं, फिर ऐसी ऐसी बातें करते हैं, रोते हैं बड़ा, यार आप लोग बड़े हैप्पी हैं, फैमिलियों के साथ बैठे हुए हैं, हम यार यहाँ पर सिचुएशन देखो हमारी कैसी है। ये फैक्ट है, समझने की कोशिश करें आप। और बच्चे को जब भी भेजना है उसको स्किल थोड़ा सा ज़रूर आता हो। अगर आपने कहता है भेजना ही भेजना है उसको कोई ना कोई चीज़ के बारे में, जैसे इलेक्ट्रिशियन हो गए, प्लम्बर हो गए, कारपेंटर हो गए, कुछ ऐसा कोई स्किल हो उसके हाथ के अंदर, तब भी चलो ठीक है। और उसको खाना बनाना ज़रूर सिखाएं अभी बच्चे को, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी खाना बनाने का तो टाइम नहीं है, फ़ॉरेन में क्या है कि सब लोग ब्रेड ही खाते हैं, बनी बनाई रेडीमेड चीज़ें ही हैं, कोई घर में कोई किचन कुचन चलाता ही नहीं है। बस लाए दो टमाटर काटे, वो, वो, वो क्या कहते हैं, ककम्बर रखी, जो खीरा कहते हैं रखी, वो खा लिया ब्रेड के ऊपर दो रखकर। ऐसी लाइफ है, इस लाइफ का क्या बेनिफिट है आप ये बताइए। तो foreign countries में पहले तो मैं ये कहूँगा, जाने से पहले हंड्रेड टाइम सोचें, अपने आप दिल के टुकड़े को बाहर भेज रहे हैं, वो ये लेकर चलिए, वो चला गया तो वापस नहीं आएगा, क्योंकि मैं इस प्रोफेशन का डॉक्टर हूँ। अगर आ भी जाएगा ना, आने के बाद उसका दिल नहीं लगेगा फिर यहाँ पे, वो कहेगा नहीं मुझे फिर दोबारा बाहर भेजो, अब मैंने नहीं रहना यहाँ पे। तो ऐसी ये चीज़ें हैं, ये नहीं है कि आप जितने भी हमारे पेरेंट्स हैं इंडिया के हैं, वो यही सोचते हैं कि अभी हमारे बच्चे जो भेज रहे हैं सेटलमेंट के लिए भेज रहे हैं। किसी भी पेरेंट्स का ये ड्रीम नहीं है, एक्सेप्शनल ही है कि सिर्फ पढ़ के आना है उन्होंने, आने के बाद यहाँ पर उन्होंने सेटलमेंट लेनी है। कॉफ़ी का भी लुत्फ़ ले लेते हैं साथ में जी।
तो वीज़ा लेना बहुत ईजी है और सेटलमेंट होना foreign कंट्री में बहुत ही डिफ़िकल्ट है। बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ता है, जो चैलेंज को फेस करता है वो ही सक्सेस होता है। मतलब लास्ट में मेरी यही रिक्वेस्ट है कि फ़ॉरेन जाने से पहले सारे प्रिकॉशंस लेने हैं आपने कि कैसे जाए, कौन से पर्सन के थ्रू जाया जाए, अगर जाना ही है तो उसके बाद डिसीज़न लिया जाए, क्योंकि ये एक छोटा डिसीज़न नहीं है, बहुत बड़ा डिसीज़न है। सात समुंदर पार जाना है उसने, तो डिसीज़न लेने से पहले आप दस बार सोचें, सोचने के बाद फिर Crown Immigration से ज़रूर संपर्क करें। दिल नहीं करता है प्रमोशन करने का या भेजने का किसी को, बट इस इंडस्ट्री में बहुत सारे गलत जो कंसल्टेंट है, गलत तरीकों से foreign countries में भेजते हैं, तो उससे अच्छा ये है कि हम फैक्ट बताकर तो भेजते हैं, तो जाना है तो हम ज़रूर आपकी हेल्प करेंगे। तो लास्ट में यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको जो मेरी वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.